रीवा शहर की अमहिया पुलिस ने एक म्यूजिक टीचर के खिलाफ प्रकरण दर्ज किया है। अमहिया थाना प्रभारी अरविंद सिंह की माने तो 28 अगस्त को 12 वर्षीय मासूम बच्चा जनार्दन कॉलोनी स्थित भास्कर विद्यालय म्यूजिक क्लास लेने गया, तभी टीचर कक्षा में प्रवेश किए। इस बीच मासूम बच्चा अभिवादन करना भूल गया। सब बच्चे खड़े हुए, पर वह नहीं खड़ा हुआ। यही बात टीचर को नागवार गुजरी। ऐसे में शिक्षक ने रुद्राक्ष पहने वाले दाहिन हाथ से कनपटी में एक थप्पड़ मार दिया, जिससे बच्चे के सिर व दिमाग के अंदरूनी भाग में गहरी चोट आ गई। गलती का एहसास होने पर शिक्षक ने बच्चे को घर भेज दिया, पर बच्चे की आंख लाल हो गई। साथ ही मुंह व सिर में सूजन आ गया। मां ने चोट लगने का कारण पूछा तो बच्चा रोने लगा। फिर टीचर से बात की, तब हल्का सा हाथ उठाने की बात बताई। परिजनों का आरोप है कि बच्चे को मां लगातार दवा दे रही थी, पर दर्द से आराम नहीं मिला। अंततः 4 सितंबर को तेज बुखार आ गया। पहले छोटे डॉक्टरों को दिखाया, आराम नहीं मिला तो संजय गांधी अस्पताल लेकर गए। जांच में दिमाग के अंदरूनी भाग में चोट पाई गई। रुद्राक्ष की गहरे जख्म देख चिकित्सकों ने 6 सितंबर को जबलपुर रेफर कर दिया। वहां भी बच्चे की हालत नहीं सुधरी। थक हारकर परिजन बच्चे के बेहतर उपचार के लिए नागपुर लेकर गए। वहां निजी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। 11 सितंबर को विशेषज्ञ चिकित्सकों की टीम ने बच्चे का ऑपरेशन किया है, जिसमें पता चला है कि बच्चे के दिमाग के अंदरूनी जख्म है, वह बाहर से नहीं दिख रहे हैं। इस मामले में पुलिस ने बाल कल्याण समिति को पत्र लिखा है, जिससे शिक्षक के खिलाफ समिति कार्रवाई कर सके। एएसपी अनिल सोनकर ने बताया कि म्यूजिक टीचर ऋषभ पांडे ने 12 वर्षीय बच्चे के साथ गाल, कान व सिर में मारपीट की थी। शरीर के कई अंगों में गंभीर चोट आई है। ऐसे में अमहिया पुलिस ने 11 सितंबर को आईपीसी की धारा 308 सहित अन्य धाराओं प्रकरण पंजीबद्ध किया है। बच्चे के मेडिकल रिपोर्ट का इंतजार है। आरोपी टीचर घटना के बाद से फरार है। गिरफ्तार के प्रयास किए जा रहे।